हेलो स्टूडेंट्स, अब तक हम लोगों ने Trust के बारे में एक बेसिक बेसिक हल्की फुल्की इंफॉर्मेशन देखी है, ज्यादा कुछ नहीं देखा। लेकिन हाँ, आज जो सेक्शन हम देखने जा रहे हैं बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, that is your section 11। समझ लीजिए आपके इस चैप्टर की आधी प्रॉब्लम यही दूर कर देता है। यानी कि when you start to solve the question और you are facing any practical issues, just try to go with section 11। आपकी 90% प्रॉब्लम वहीं से सॉल्यूशन मिल जाती है। बेसिकली इसके पांच सेक्शंस हैं, या कह सकते हैं अब एक और ऐड कर दिया गया, there are not more than six sections. Section 11, 12, 12A, 12AA, 12AB, 12AA और 12AB बेसिकली ये रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड हैं। ये दोनों सेक्शन किससे रिलेटेड हैं? 12AA एंड 12AB, ये दोनों रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड हैं। आप एक Trust का रजिस्ट्रेशन Income Tax में कैसे करवाते हैं टैक्स बेनिफिट लेने के लिए, वो हमारा सेक्शन 12AA और 12AB कवर करता है। सेक्शन 11 बताता है कि भाई आपकी अगर कोई प्रॉपर्टी है Trust में और उस प्रॉपर्टी से आपकी कोई इनकम होती है तो उसका सिस्टम क्या है Taxation के पॉइंट ऑफ व्यू से। फर्स्ट सेक्शन 11 यही बताता है। सेक्शन 12 बताता है अगर आप कोई वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन पाते हैं तो उसका टैक्स ट्रीटमेंट कैसे होगा, स्पेसिफिक डायरेक्शंस के साथ होगा, नॉन स्पेसिफिक डायरेक्शंस के साथ होगा, वो हम लोग देखेंगे। यानी दो सेक्शन तो ये हो गए सेक्शन 11 जो आपको Taxation सिस्टम बताता है कि अगर कोई प्रॉपर्टी है जो Trust के पास है, उससे अगर Trust को कोई इनकम होती है तो how to compute income, उसका Taxation सिस्टम क्या होगा। बेसिकली सेक्शन 11 तो ये कहता है कि ये सारी इनकम माफ होती हैं, लेकिन ऐसा भी बताया कि कुछ इनकम माफ नहीं होती। तो हम यहां पर दोनों चीजों की बात करेंगे। Taxation का मतलब क्या कि कोई तो ऐसी इनकम है जिस पर टैक्स लगना चाहिए, हम उसी की बात करेंगे। लेकिन सेक्शन 11 तो क्लियरली कहता है कि following income shall not be included in the total income, section 10 की तरह है। लेकिन कुछ इनकम्स ऐसी हैं जिस पर टैक्स लग जाता है, कौन सी है, कैसे कैलकुलेट होती है वो देखेंगे। सेक्शन 12 कहता है कि वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन है तो उसका एग्जेम्पशन होगा या नहीं होगा, होगा तो कब होगा, नहीं होगा तो कब नहीं होगा। सेक्शन 12A बताता है आपको कि इस सेक्शन 11 और सेक्शन 12 की एप्लीकेबिलिटी के लिए कौन सी कंडीशंस हैं। 12AA और 12AB आपका रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, और सेक्शन 13 कहता है भाई कर ले तू जितने भी जतन, जतन, सितम नहीं जतन। तो 11 और 12 का एग्जेम्पशन एप्लीकेबल नहीं होगा, विड्रॉ कर लिया जाएगा। जो भी आपको बेनिफिट दिया गया था सेक्शन 11 में, जो भी आपको बेनिफिट दिया गया था सेक्शन 12 में, वो आपसे विड्रॉ कर लिया जाएगा। सेक्शन 13 में सेक्शन 11 जो बताता है कि कौन कौन सी इनकम एग्जेम्प्ट होती है जो प्रॉपर्टी के थ्रू आती है, सेक्शन 12 जो वॉलंटरी कंट्रीब्यूशंस को बताता है, 12A कुछ कंडीशंस को सेटिस्फाई करना करना पड़ता है for the purpose of applicability of section 11 and 12, 12AA and 12AB ये आपका रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड है। सेक्शन 13 का था, 11 और 12 को तो हम विड्रॉ कर लेंगे भाई, जो आपको बेनिफिट दिया था वो छीन लेंगे। फिलहाल आज हम लोग जो स्टार्ट करने जा रहे हैं दैट इज जो सेक्शन 11, और ये मैंने बेयर एक्ट से उठाया हुआ है। This is the bare law. यहाँ सेक्शन 11, ये सब सेक्शन 1, उसका clause A, clause B, clause C, ऐसे आप लोग देखेंगे। यानी अगर मुझे लिखना हो यहां पर तो मैं लिखूंगा सेक्शन 11, सेक्शन 11 1A। बात समझ में आई? क्लियर है? तो ये सेक्शन 11 का सब सेक्शन 1 है, उसका क्लॉज ए है, क्लॉज बी है। तो आप लोग ये ध्यान रखेंगे, ये मैंने बेयर एक्ट से उठाया हुआ है, उसी से हम डायरेक्ट आपको समझाने की कोशिश करेंगे। <clears throat> क्या कहता है? The following incomes shall not be included in the total income. In totality चार पॉइंट डिस्कस किया है। कितने पॉइंट डिस्कस किया है? चार पॉइंट डिस्कस किया है। 11 1 A, B, C and D. 11 1 A कहता है कि अगर कोई प्रॉपर्टी है जो Trust के पास है और वो पूरी तरह से वो कंप्लीटली चैरिटेबल और रिलीजियस पर्पस के लिए यूज होती है, तो कहा गया कि जो भी उसकी इनकम आएगी वो पूरी तरह से माफ होगी, बशर्ते उसका यूज और एप्लीकेशन इन इंडिया हुआ हो, बशर्ते उस उस इनकम का यूज इंडिया में ही हुआ हो। मैंने क्या बोला कि अगर कोई प्रॉपर्टी Trust के पास है और Trust को उससे कोई इनकम होती है, वो प्रॉपर्टी कंप्लीटली पूरी तरह से Trust के वो कंप्लीटली यूज होती है Trust के पर्पसेस के लिए और उससे कोई इनकम अर्न होती है तो वो इनकम माफ होगी, बशर्ते उस इनकम को पूरी तरह से इंडिया में अप्लाई किया गया होना चाहिए चैरिटेबल पर्पस के लिए। एंड अब सर आपने हमें ये नहीं बताया चैरिटेबल पर्पस क्या होता है। अरे भाई थोड़ा पेशेंस रखें ना, ये छोटे छोटे पार्ट में हम कई सारे पार्ट्स बनाएंगे इस चैप्टर के, ताकि आपको भी कोई हेडेक ना हो समझने में, क्योंकि सेक्शन 11, सेक्शन 12, 12A, AA, AB और 13 को समझने में हालत खराब हो जाती है। जब आप एक बार सिस्टमेटिकली सारी चीजें समझ लेंगे बहुत अच्छा करके चले जाएंगे। मैंने अभी तक केवल इतना बताया सेक्शन 11 1 सब सेक्शन ए में कि अगर कोई प्रॉपर्टी Trust के पास है चैरिटेबल पर्पस के लिए और उससे कोई इनकम अर्न होती है और उस उस इनकम का एप्लीकेशन चैरिटेबल पर्पस के लिए किया जाता है तो वो इनकम पूरी तरह से माफ होगी। साथ ही साथ एक और कंडीशन इसमें है कि अगर कोई इनकम अब यहां पर जो मैं बोलने जा रहा हूं ना, इसके लिए हम लोग सेक्शन 11 सब सेक्शन 5 भी देखेंगे। फिलहाल अभी हम इसको देख रहे हैं वन को, सेक्शन 11 सब सेक्शन 1 का clause A. Where any such income is accumulated or set apart for application of such income in India to the extent to which the income so accumulated is not in excess of 15% of the income from such property. तो सर इसका क्या मतलब है, चलिए हम उसको भी बता देते हैं। इस चीज को डिफाइन करने के पहले मैं आपको थोड़ा सा एक एग्जांपल दे देता हूं ताकि आपकी ये भटक खुल जाए। एक छोटा सा क्वेश्चन मैंने यहां दे रखा है। कहता है एक Trust है, उसने 3 लाख रुपए की इनकम कमाई है और उस इनकम को Charitable Trust, Charitable पर्पसेस के लिए यूज किया केवल 1,80,000, बस इतना समझें। जो मैं बोलने जा रहा हूं ढंग से सुने। अब 3 लाख रुपए की इनकम है, गवर्नमेंट ने एक ऑप्शन दिया है एक्यूमुलेशन का कि अगर आपको कोई Trust से रिलेटेड इनकम होती है और उस इनकम को आपको अप्लाई करना है पूरी तरह से चैरिटेबल पर्पस के लिए, लेकिन ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं हो पाता कि 100 रुपए आया और 100 रुपए हमने उसी साल यूज कर लिया। भाई प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है। कंडीशंस क्या है आगे चलकर देखेंगे, लेकिन एक समझाने के लिए कि 100 रुपए आए और 100 रुपए हमको उसी साल यूज करने, तभी तो हमें एग्जेम्पशन मिलेगा, तभी तो हमें बेनिफिट मिलेगा। तो गवर्नमेंट ने थोड़ा रिलैक्सेशन दिया, कहा कि ठीक है 15% को आप एक्यूमुलेट कर लो ना, अगले साल में यूज करना कोई दिक्कत नहीं है, हम कहाँ कुछ प्रॉब्लम कर रहे हैं। कम से कम 100 की इनकम का 85% तो आप यूज कर सकते हैं ना। तो जो 85% है, बैलेंस 85%, उसी के ही एप्लीकेशन की बात हो रही है। मेरे पास इस साल 3 लाख की इनकम है, उसका आप 85% ले लें, उसी को इसी साल यूज करना है। 15% आप अगले साल तक एक्यूमुलेट करके ले जा सकते हैं यूज करने के पर्पज से, कोई दिक्कत नहीं है, उसके अगले साल, उसके अगले साल कंटिन्यू कर सकते हैं। तो 15% से रिलेटेड तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। You can accumulate और you can set apart और accumulate the, accumulate the income to the extent of 15%। तो जो ऐसी इनकम है उसका 15% आप एक्यूमुलेट कर सकते हो, सेट अपार्ट कर सकते हो, उसको अगले सालों में यूज करना। Problem relates to 85%. You have to apply at least 85% of the total income. लेकिन अगर कोई बंदा 15% से ज्यादा अप्लाई करना, एक्यूमुलेट करना चाहे तो उसके लिए भी कंडीशन है भाई। अरे सॉरी, ये कौन सी बात होती है? पहले तो आप कहते हैं कि अगर किसी के पास 100 रुपए है वो 15% एक्यूमुलेट कर ले। प्रॉब्लम किसके साथ है? 85 के साथ है। 85 को ही यूज करना है, उस साल की इनकम को उसी साल यूज करना है, प्रॉब्लम उस 85 के साथ है। लेकिन मान लेते हैं प्रैक्टिकली ये भी पॉसिबल नहीं हो पाया, उस बंदे ने केवल 80 यूज किया, तो आप कहेंगे सर 5 पर टैक्स लगा दो। यही तो होगा भाई, 15 के लिए तो जनरल एग्जेम्पशन मिला हुआ है, 85% के लिए उसी साल को अप्लाई करना जरूरी है, लेकिन अगर पूरा नहीं यूज हो पाया तो जो बचा हुआ है 5 उस पर टैक्स लगा दो। तो गवर्नमेंट ने कहा 15% से ऊपर की एप्लीकेशन अगर करनी हो तो इसके लिए फिर सेक्शन 11 सब सेक्शन 5 में इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा।
ये जो पांच है ना, इसकी भी अगर आप डिडक्शन या एग्जेम्पशन लेना चाहते हैं इस साल, do not worry about that. You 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 can you can get the exemption of rupees five again. कैसे ले सकते हैं? आपको 11 सबसेक्शन 5 में स्पेसिफाइड इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, पांच साल के अंदर उसको यूज करना पड़ेगा। इसके लिए कोई लिमिट नहीं है कब तक यूज करना है। इस पंद्रह के लिए जनरल एग्जेम्पशन है, लेकिन इस पांच के लिए जो कि हमारा 85% से भी कम यूज हुई है इनकम, 80% यूज हुई है, तो जो बीच की पांच परसेंट फंसी हुई है ना, उसको अगर आपने इसी साल अगर स्पेसिफाइड इन्वेस्टमेंट में यूज कर लिया, जो 11 सबसेक्शन 5 में देखेंगे हम लोग, तो कहा कि इस पांच को भी बेनिफिट में ले लो, कोई दिक्कत नहीं। बात समझ में आई? तो यहाँ तो वो है नहीं, यहाँ पर कहता है अगर आपकी टोटल इनकम थ्री है तो 15% जनरल एग्जेम्पशन मिल जाएगा। अब आपको इतना अप्लाई करना है, आपने केवल अप्लाई किया 180, बाकी आपकी टैक्स लग जाएगी भाई। आप इतना यूज नहीं कर पाए ना तो टैक्स लग जाएगा, बात खत्म हो गया। ये बेसिक एक एग्जांपल इसलिए देना जरूरी था ताकि मैं आपको समझा सकूं कि हम बात कर क्या रहे हैं। अब जरा मैं बोलूं, where any such income is accumulated, जो 15% है, और set apart for application to such purposes in India, to the extent to which the income is accumulated is not in excess of 15%, तो 15% तक का तो आपको बेनिफिट मिल रहा है। कोई भी इनकम जो आप अप्लाई कर देंगे, you will get that exemption, and the income which is not applied in the same year but it is up to the extent of 15%, again you can get the exemption there of 15%. This is the general exemption ना। अब बात समझ में आई मेरी? 15% के लिए तो आपको एग्जेम्पशन मिल ही जाएगा, 85% जितना आप इनकम यूज करेंगे उसका एग्जेम्पशन ले लो। एक आदमी है जिसके पास 2000 रुपए की इनकम है Trust पे प्रॉपर्टी की, उसने केवल 1700 ही यूज किया, 1500 यूज किया, तो कहा गया 2000 में से 15% तो आपको जनरल बेनिफिट मिल ही रहा है, यानी 300 का आपको जनरल एग्जेम्पशन मिल रहा है। 1700 को अप्लाई करना है इस साल का, इस साल उसने 1500 ही किया है केवल, तो 200 पर टैक्स लगा दो। क्या दिक्कत है इसमें? कोई प्रॉब्लम नहीं है सर। लेकिन इस 200 के लिए भी बेनिफिट मिल सकता है अगर हम इसको स्पेसिफाइड इन्वेस्टमेंट में ट्रांसफर कर दें तो 11 सबसेक्शन 5 में देखेंगे, आगे आएगा, अभी इसके लिए बात नहीं कर रहे। पॉइंट नंबर बी, पहला पॉइंट ये था कि अगर कोई Trust किसी प्रॉपर्टी से कोई इनकम कमाता है, ऐसी प्रॉपर्टी जो 100% उस चैरिटेबल पर्पस के लिए है, लेकिन कभी-कभी हो, हो क्या सकता है कि कोई प्रॉपर्टी जो Trust के पास है इन पार्ट ओनली, वो उसका कुछ हिस्सा ही Trust के पर्पसेस के लिए यूज करता है, कुछ हिस्सा ही उस Trust के पर्पसेस के लिए यूज करता है, और साथ ही साथ, साथ ही साथ ऐसा Trust Income Tax एक्ट, ये वाला Income Tax आने के पहले का इनकॉर्पोरेशन है, तो उसके लिए बोला गया है कि हाँ जितना वो यूज कर लेगा वो माफी तो होगी होगी, और साथ ही साथ 15% तक का एक्यूमुलेशन भी माफ हो जाएगा, वो भी मैंने अभी आपको बता दिया। तो अगर कोई Trust पूरी तरह से अप्लाई करता है तो क्या किसी प्रॉपर्टी को, और पार्ट में किसी प्रॉपर्टी के Trust में यूज करता है और उससे रिलेटेड कोई इनकम अर्न करता है, तो जितना अप्लाई करेगा इन इंडिया वो माफ होगा, साथ ही साथ 15% का एप्लीकेशन भी माफ हो जाएगा, एक्यूमुलेशन भी माफ हो जाएगा। <clears throat> अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूं पॉइंट नंबर सी, तो पहला था कंप्लीटली, दूसरा था पार्टली। 11(1) सी ये कहता है अगर कोई इनकम ड्राइव होती है किसी Trust को किसी प्रॉपर्टी से और वो Trust इनकॉर्पोरेट या क्रिएट हुआ है, Trust क्रिएट होता है नॉट इनकॉर्पोरेट, वो Trust क्रिएट हुआ है फर्स्ट अप्रैल 1952 के को या उसके बाद या फर्स्ट अप्रैल 92 के पहले। अब ढंग से सुनेंगे, दोनों केस में हम यहां पर बात कर रहे हैं income is to be applied outside India, income is applied to such purposes outside India. ओ ओ अब तक हम इन इंडिया इन इंडिया की बात कर रहे थे ना, ये देखिए ना इन इंडिया और दूसरा ये इन इंडिया, लेकिन जो ये पॉइंट नंबर सी है ना वो आउटसाइड इंडिया के बारे में बात कर रहा है। आखिर इसमें ऐसा क्या है, जरा ढंग से सुने। अगर कोई इनकम ड्राइव होती है किसी Trust से, ऐसा Trust जो फर्स्ट अप्रैल 1952 के बाद क्रिएट हुआ है, ऐसा Trust जो फर्स्ट अप्रैल 1952 के पहले क्रिएट हुआ है, तो अगर कोई Trust फर्स्ट अप्रैल 1952 या उसके बाद क्रिएट हुआ है और उसका आ, कोई इंटरनेशनल वेलफेयर में प्रमोशन करना है किसी मुद्दे को लेकर, किसी पॉइंट को लेकर, इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है, मान लेते हैं वो Trust इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है और उसने कोई Charitable Trust Trust पर्पसेस के लिए कोई काम किया है which tend to promote international welfare in which India is interested to the extent to which such income is applied to such purposes outside India. तो ऐसा पर्पस जिसमें इंडिया का इंटरेस्ट है, तो जितनी अमाउंट आउटसाइड इंडिया यूज करेगा उस इनकम को भी हम माफ करेंगे। सोचो, एक Trust जो फर्स्ट अप्रैल 1952 या उसके बाद इंडिया में क्रिएट किया गया है और उसका इंटरनेशनल वेलफेयर में किसी चीज को प्रमोट करना है जिसमें इंडिया इंटरेस्ट रखता है, तो कहा गया जितनी इनकम वो वहां पर यूज करेगा आउटसाइड इंडिया वो भी माफ कर दी जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरह अगर कोई Trust एक अप्रैल उन्नीस सौ बावन, फर्स्ट अप्रैल 1952 के पहले क्रिएट किया गया है और उसकी वो इनकम जिस पर्पस के लिए आउटसाइड इंडिया यूज की गई है, तो भाई पहले फर्स्ट अप्रैल 1952 के पहले की अगर बात करें तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ही 49 में आया था, हाँ है ना? तो हमें लगता है जहां जो ये है, मैं केवल कॉमन सेंस से ही बता सकता हूँ कि धीरे धीरे करके ऐसे Trust को दो पार्ट में बांटा गया। ऐसा ना हो किसी भी Trust को फर्स्ट अप्रैल 1952 के बाद में भी कह दिया जाए कि कोई भी पर्पसेज आउटसाइड इंडिया जिसमें इंडिया का गवर्नमेंट का इंटरेस्ट हो या ना हो, वहां पैसा लगाओ, आपको माफ हो जाएगी। ये गलत बात है ना। तो फर्स्ट अप्रैल 1952 को वो चेक और कंट्रोल किया गया कि भाई आज के बाद आप अगर किसी प्रॉपर्टी से कोई इनकम कमाते हैं, Trust की है और आप आउटसाइड इंडिया में उसका अप्लाई करना चाहते हैं, उसी में अप्लाई कर पाएंगे जिसमें इंडियन गवर्नमेंट या इंडिया का इंटरेस्ट है। अब बात समझ में आई? इसीलिए बाइफर्केशन किया गया। फर्स्ट अप्रैल 1952 के पहले कोई बाइफर्केशन नहीं था। Whatever the income were applied outside India for the purpose of welfare of any international welfare on any point, then that amount of uh, application was exempt. But on or after 1st April 1952, this is not so. The system has been changed. Now the amount will be exempt to the extent in which India is taking interest in that point, point particular point. हो गया? ये मैं पॉइंट अभी छोड़ दे रहा हूं। तो मैंने आपको कितने पॉइंट बताए? बेसिकली तीन बताए, लेकिन तीनों देखो ना एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है। सेक्शन 11(1)(a कहता है कि अगर कोई Charitable Trust के पास कोई प्रॉपर्टी है, उससे कोई इनकम अर्न होती है, वो प्रॉपर्टी 100% Charitable पर्पस के लिए यूज हो रही है, तो जो भी इनकम आएगी उसका जितना भी एप्लीकेशन इन इंडिया में किया जाएगा वो सारा का सारा माफ हो जाएगा और साथ ही साथ 15% तक का एक्यूमुलेशन भी माफ होगा। दूसरा, अगर कोई पार्टली एसेट इंडिया में यूज होती है Charitable पर्पस के लिए, तो जितना भी वो यूज करेगी एप्लीकेशन ऑफ इनकम इंडिया में तो वो माफ होगा और साथ ही साथ 15% का एक्यूमुलेशन भी माफ होगा। Is it clear? 11(1)(c कहता है कि अगर कोई Trust के पास कोई इनकम है इन इंडिया है और उसने कोई एप्लीकेशन किया है आउटसाइड इंडिया में, अगर वो Trust फर्स्ट अप्रैल 1952 के पहले क्रिएट है तो कोई दिक्कत नहीं है, कर सकते हैं। फर्स्ट अप्रैल 1952 या उसके बाद अगर कोई Trust क्रिएट किया गया है तो वही एप्लीकेशन, वहीं तक की एप्लीकेशन एग्जेम्प्ट की जाएंगी जिसमें इंडिया इंटरेस्ट लेता है इंटरनेशनल मैटर्स पर। तो इंटरनेशनल मैटर ना करके इंटरनेशनल वेलफेयर कहा जाए तो ज्यादा बेटर है, ठीक है ना। चलिए लास्ट पॉइंट, सेक्शन 11(1)(d। सेक्शन 12 आप पढ़ेंगे ना, पहला पॉइंट भी यही है जो सेक्शन 11(1)(d का है। तो फिलहाल हम अभी सेक्शन 12 नहीं पढ़ने जा रहे सर, इसके बाद पढ़ेंगे क्या? अरे अरे अभी बहुत लंबा है सेक्शन 11 भाई, इतना हल्लुक नहीं है। मैंने क्या कहा, इस पर्टिकुलर सेक्शन को कर दिया तो सारा टॉपिक खत्म हो जाएगा। तो सेक्शन 11(1)(d कहता है कि अगर कोई इनकम है वो भी माफ होगी। हे भगवान, अगर वो वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन से है तो।
अगर कोई इनकम वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन से आती है Trust को, तो वो भी माफ है। वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन, देखिए कंट्रीब्यूशन को दो पार्ट में फिर मैं बांटना चाहूंगा यहां पर, एक होगा वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन, एक होगा एनोनिमस डोनेशंस या एनोनिमस कंट्रीब्यूशन। तो हम लोग उसको देखेंगे एनोनिमस कंट्रीब्यूशन का Taxation है उसके हिसाब के हिसाब कैसे होता है, फाइव परसेंट और वन लाख देखा जाएगा। अभी मैं उसकी बात नहीं कर रहा, वन हंड्रेड फिफ्टीन बीबीसी हम उसकी बात ही नहीं कर रहे हैं, हम केवल बात कर रहे हैं वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन की। या कंट्रीब्यूशन दो तरीके के आगे देखने को मिलेंगे, एक वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन, एक एनोनिमस कंट्रीब्यूशन या डोनेशन। तो अभी हम जो बात कर रहे हैं वो वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं। तो आगे चलकर जब एनोनिमस आएगा तो उसके बारे में हम बिल्कुल डिफरेंटली आपको टैक्स सिस्टम बताएंगे। तो कहता है अगर कोई वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन है और सामने वाले ने वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन देते समय उसमें एक शर्त जोड़ दी कि इस Trust, इस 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 कंट्रीब्यूशन को फलाना पर्पस के लिए यूज करना। उसने क्या बोला, इस कंट्रीब्यूशन को स्पेसिफिकली इस पर्पस के लिए यूज करना। Now there is a specific direction, जो डोनर है, जो कंट्रीब्यूटर है, जो पार्टिसिपेंट कर रहा है, वो स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस दे रहा है कि आप इस इनकम को ऐसे यूज करेंगे। अगर इस तरह की कोई इनकम मिलती है तो हमें मजबूरन उसी पर्पस के लिए यूज करनी पड़ेगी, तो वो इनकम भी माफ होती है। क्यों? क्योंकि वो कॉर्पस ऑफ the Trust का हिस्सा बन जाती है, वो Trust का फंड का हिस्सा बन जाती है। ठीक है, हाँ जी। तो मैंने आपको चार पॉइंट बताया। देखिए ये समरी है, इस समरी को ढंग से समझ लेंगे। 11(1)A कहता है income derived from property held under trust wholly for charitable और eligible religious purposes to the extent such income is applied, 15% का एक्यूमुलेशन अलाउड है। ठीक है, 15% से अधिक का आगे देखेंगे। एक्यूमुलेशन मान लिया जाएगा कि वो पर्पस के लिए यूज किया गया, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। इसी तरह आपका 11(1)B पार्टली है, ये है ना पार्टली, तो इसमें भी वो सारी चीजें हैं, हाँ या ना, लेकिन ये Trust क्रिएट हुआ होना चाहिए फर्स्ट अप्रैल 1962 के पहले। बस इस पे ये बात याद रखनी है, पार्टली वाले में फर्स्ट अप्रैल 1962 के पहले जाना है, बाकी सारी कंडीशन वैसी ही है। मैंने तीसरा बताया कि अगर कोई Trust आउटसाइड इंडिया किसी एप्लीकेशन इनकम को कर रहा है तो उसमें Trust को दो पार्ट में बांटा गया, फर्स्ट अप्रैल 1952 के पहले के फर्स्ट अप्रैल 1952 ऑनवर्ड्स। तो अगर ऑनवर्ड्स है तो जिसमें इंडिया का इंटरेस्ट उसी एप्लीकेशन को माफ किया गया है, जो पहले का है फर्स्ट अप्रैल 1952 के पहले का क्रिएटेड Trust है तो वो अगर आउटसाइड इंडिया यूज कर रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। हाँ, लेकिन याद रखेंगे कोई एक्यूमुलेशन अलाउड नहीं है यहाँ पर, जो पॉइंट नंबर सी है उसमें कोई एक्यूमुलेशन अलाउड नहीं है। लास्ट वॉलंटरी कंट्रीब्यूशन पूरी तरह माफ है, कोई कंडीशन नहीं है एक्यूमुलेशन की, यहाँ पर भी एक्यूमुलेशन नहीं, स्पेसिफिक डायरेक्शन के साथ होना चाहिए, बात खत्म। ये एग्जांपल मैंने आपको बता दिया। तो अब करना क्या है, मैंने आपको बहुत कम पॉइंट बताए हैं, लेकिन हाँ आज के लिए मुझे लगता है कि जब आप आ, आ, आज पढ़ने बैठेंगे ना, इस इस पॉइंट को दोबारा पढ़े, खूब मजा आने वाला है। अगर मैं ये पॉइंट आपको नहीं समझाता और आप बेयर एक्ट को डायरेक्टली पढ़ते ना, You will be confused, you will started to be confused. तो अब आप कंफ्यूज नहीं रहेंगे, आराम से पढ़ें इसको। नेक्स्ट सेशन में जब हम आएंगे इसके एक्सप्लेनेशंस के बारे में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ 11(1)(a के बारे में भी डिस्कस करेंगे। मैंने कहा थोड़ा आराम से चलेंगे, सेक्शन 11 में हम कोई हड़बड़ी नहीं दिखाने जा रहे, हड़बड़ी में गड़बड़ी हो जाएगी। नेक्स्ट सेशन में आपसे मिलेंगे, फिर आगे की बात करेंगे। तब तक के लिए tata and bye bye, thank you, thanks a lot.